आप सभी को me too movement जरूर याद होगा, किस तरीके से हैशटैग me too movement जो है 2018 के वक्त ट्रेंड किया था। दरअसल ये कहानी 2018 की है, जिस वक्त एक्ट्रेस Tanushree Dutta ने एक्टर nana patekar के ऊपर कई गंभीर आरोप लगाए थे। इतना ही नहीं, बकायदा एफआईआर भी दर्ज की गई थी। nana patekar ने उस वक्त कोई सफाई नहीं दी थी। उनकी Tanushree Dutta की तरफ से यह कहा गया था कि दरअसल nana patekar ने मेरे साथ मिसबिहेव किया है। एक गाने की शूटिंग चल रही थी और इस दौरान nana patekar ने जानबूझकर उस शूटिंग में हिस्सा लिया। डायरेक्टर को कहकर उस सीन में जो है अपनी सीन ऐड कराए गए, जबकि पहले जो है उस शूटिंग के दौरान उनका कोई हिस्सा नहीं था। 4 घंटे पहले उनकी शूटिंग खत्म हो गई थी, लेकिन बावजूद इसके जो है उन्होंने सेट पर सबके सामने मेरे साथ मिसबिहेव किया, मुझे गलत तरीके से छुआ, जिसके बाद ये पूरा मामला 2018 में सामने आया। इतना ही नहीं, आपको याद होगा Tanushree Dutta ने nana patekar के साथ साथ कोरियोग्राफर गणेश आचार्य और निर्देशक विवेक अग्निहोत्री पर मूवी का नाम था हॉर्न ओके प्लीज में एक गाना शूट किया जा रहा था, जिस दौरान जो है उन्होंने ये आरोप लगाया कि मेरे साथ मिसबिहेव किया गया। लेकिन अब एक बार फिर से हैशटैग me too movement जो है वो ट्रेंड कर रहा है और वो इस बार ट्रेंड कर रहा है nana patekar की वजह से, क्योंकि इतने सालों में nana patekar ने जो है कभी भी जो Tanushree Dutta ने ये आरोप लगाए थे कभी भी उसका जवाब नहीं दिया। अब nana patekar ने खुले तौर पर एक इंटरव्यू में जवाब दिया। उन्होंने क्या कुछ कहा, एक एक लाइन में आपको बताती हूँ। उन्होंने कहा कि देखिए, मैं जानता था कि ये सब झूठ था, इसीलिए मुझे कभी गुस्सा नहीं आया। उन्होंने ये भी कहा कि जब सब कुछ झूठ था तो मुझे गुस्सा क्यों आना चाहिए था, और वो सारी बातें पुरानी हैं, वो घटित हो चुकी हैं, यानी कि हो चुकी हैं, हम उनके बारे में बात क्या कर सकते हैं। हर कोई सच जानता है, उस समय क्या कह सकता था जब ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। यानी कि Tanushree Dutta ने जो भी आरोप लगाए उन सभी आरोपों को सीधे तौर पर जो है nana patekar नकारते हुए उन्होंने कहा कि मुझे गुस्सा क्यों आना चाहिए था जब ऐसा कुछ था ही नहीं, सब कुछ झूठ था, जो हो चुका है उसके बारे में मैं बात नहीं कर सकता। अचानक कोई कहता है कि तुमने ये किया, तुमने वो किया, इन सभी बातों का मैं क्या जवाब देता, क्या मुझे कहना चाहिए था कि मैंने ऐसा किया? उन्होंने कहा मैं सच्चाई जानता हूं कि मैंने कुछ नहीं किया। तो ये आरोप का जो जवाब है अब आखिरकार nana patekar ने दिया। उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि देखिए मैं क्या कहता, मीडिया मुझसे लगातार उस वक्त सवाल पूछ रहा था, लेकिन मैं क्या करता कहकर जब मुझे पता है कि इन सभी बातों में कोई भी सच्चाई नहीं है। हालांकि इसके बाद क्या Tanushree Dutta की तरफ से कोई जवाब दिया जाता है या नहीं दिया जाता, लेकिन आप याद कीजिए 2018 का वो movement, hashtag me too movement किस तरीके से ट्रेंड किया था। जिस भी लड़की के साथ मिसबिहेव किया गया था, कई ऐसे एक्टर एक्ट्रेसेस निकलकर सामने आए थे जिन्होंने कई बड़े-बड़े एक्टर, कई बड़े-बड़े प्रोड्यूसर्स, कई बड़े-बड़े डायरेक्टर्स, कई बड़े-बड़े एक्टर्स पर सीधे तौर पर जो है हैशटैग me too movement का इल्जाम लगाया था, जिसमें सबसे पहला मामला जो है वो Tanushree Dutta का था। बाकायदा जो है इसके लिए उन्होंने शिकायत भी दर्ज कराई थी। कोरियोग्राफर, डायरेक्टर, कोरियोग्राफर गणेश आचार्य जो है उनके ऊपर एफआईआर की कराई गई थी, डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री जो है उनके ऊपर कराई गई थी। लेकिन इन सब के बीच में अब nana patekar की तरफ से जो जवाब दिया गया है, अब इस पर Tanushree Dutta की तरफ से क्या रिएक्शन आता है या जनता जो है उनके से जवाब से कितना सेटिस्फाइड होती है, ये देखने वाली बात होगी।